जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, यदि आप Class 11 में हैं तो आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में Class 11 history का chapter 4 islam ka uday aur vistar के टॉप ऐसे 40 प्रश्नों को जानेंगे जो कि Class 11 बोर्ड Exam में बहुत बार पूछे जा चुके हैं। तो यदि आप इन सभी 40 प्रश्नों को अच्छी तरह से याद कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपका एक भी प्रश्न इस चैप्टर से छूटने वाला है। तो प्लीज आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि इस्लाम की शुरुआत कहाँ से हुई। तो इस्लाम की शुरुआत हुई है दोस्तों, वो हुई है अरब प्रायद्वीप से, यानी ऑप्शन ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं फ्रेंड्स कि अरब के लोग डैश में बटे हुए थे। तो अरब के लोग कौन से कबीले में बटे हुए थे? तो दोस्तों वे लोग कबीले में बटे हुए थे, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि पैगंबर मोहम्मद का कबीला किस नाम से जाना जाता था। दोस्तों पैगंबर मोहम्मद का कबीला कुरैशी कबीला के नाम से जाना जाता था, यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पर कि यमन और सीरिया के बीच के व्यापारिक मार्गों एक चौराहे पर डैश स्थित था, यानी यमन और सीरिया के बीच एक व्यापारिक शहर स्थित था, वो कौन सा व्यापारिक शहर स्थित था? तो दोस्तों वो स्थित था मक्का, यानी ऑप्शन ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 5 में है फ्रेंड्स कि पैगंबर मोहम्मद ने अपने आप को खुदा का संदेशवाहक कब घोषित किया था। दोस्तों पैगंबर मोहम्मद ने 611 ईस्वी में हीरा पर्वत के पास जिब्राइल का संदेश मिलता है कि वे खुदा के दूत हैं और उन्हें धर्म प्रचार प्रसार करने के लिए भेजा गया है, और ठीक उसके बाद एक वर्ष बाद 612 ईस्वी में वे खुदा का संदेशवाहक घोषित कर देते हैं, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 6 में दिया गया है कि हिजरी सन का संबंध निम्न में से किससे है। तो दोस्तों हिजरी सन का संबंध वो मुस्लिम कैलेंडर से था, यानी ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों जिस प्रकार से हम लोग का कैलेंडर में 365 दिन का एक वर्ष होता है, ठीक उसी प्रकार इस कैलेंडर में 354 दिन का एक वर्ष होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि पैगंबर मोहम्मद का देहांत कब हुआ। तो दोस्तों पैगंबर मोहम्मद का देहांत 632 ईस्वी में हुआ था, यानी ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और यदि बात किया जाए किस डेट को हुआ था तो 8 जून 632 ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पर कि पहला खलीफा कौन बना था। दोस्तों यहाँ पे खलीफा पैगंबर मोहम्मद की मृत्यु के बाद 4 खलीफा बने थे, जिनमें से पहला खलीफा थे अबू बकर, दूसरा खलीफा थे दोस्तों उमर, तीसरा खलीफा थे उस्मान और चौथा अली। तो दोस्तों यहाँ पे पूछ रहा है पहला खलीफा कौन था, तो पहला खलीफा अबू बकर था, यानी ऑप्शन ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर, जिसका कार्यकाल 632 से 634 था। नेक्स्ट क्वेश्चन 6 में दिया गया है कि बाइजेंटाइन साम्राज्य किस मत को बढ़ावा देता है। दोस्तों बाइजेंटाइन साम्राज्य वो ईसाई को बढ़ावा देता है, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ईसाई। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि निम्नलिखित में से ईरान का प्राचीन धर्म कौन सा है। तो दोस्तों ईरान का प्राचीन धर्म है वो था जरतुश्त, यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जरतुश्त। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पर कि चौथा खलीफा कौन बना था। दोस्तों चौथा खलीफा बने थे वो अली बने थे, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो अली थे उनका विवाह फातिमा से हुआ था और फातिमा पैगंबर मोहम्मद साहब की बेटी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स दिया है 12 में कि उमैया वंश को किस आंदोलन ने उखाड़ फेंका था। दोस्तों उमैया वंश को दवा ने उखाड़ फेंका था, यानी ऑप्शन ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दवा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है फ्रेंड्स कि 750 में जब उमैया वंश खत्म हुआ तो उसकी जगह कौन सा वंश आया था। तो दोस्तों 750 में जब उमैया वंश खत्म हुआ तो उसकी जगह अब्बासी वंश आया था, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अब्बासी वंश।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स कि अब्बासी शासन के अंतर्गत किस संस्कृति का महत्व बढ़ा था? दोस्तों अब्बासी शासन के अंतर्गत ईरानी संस्कृति का महत्व बढ़ गया था, यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जितना भी प्रश्न बताया जा रहा है ये सभी क्लास इलेवंथ बोर्ड Exam में पूछे जा चुके हैं। यदि आप इन सभी प्रश्नों को अच्छी तरह से याद कर लेते हैं तो आपका एक भी प्रश्न इस चैप्टर से नहीं छूटने वाला है। अगला क्वेश्चन फिफ्टीन में दिया गया कि अरबों ने जेरूसलम को कब जीत लिया? तो अरबों ने जेरूसलम को छह सौ अड़तीस ईस्वी में जीत लिया था, यानी ऑप्शन ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि मंगोल ने बगदाद पर कब्जा कब किया था? दोस्तों मंगोल ने बगदाद पर बारह सौ अंठावन ईस्वी में कब्जा किया था, यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सेवनटीन में दिया गया है कि धर्म युद्ध किससे संबंधित है? दोस्तों धर्म युद्ध मुस्लिम और ईसाई से संबंधित है, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, मुस्लिम और ईसाई। अगला क्वेश्चन क्या होगा फ्रेंड्स कि शाहनामा की रचना शाहनामा किसने लिखी थी? दोस्तों शाहनामा लिखे हैं वो लिखे हैं फिरदौसी, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फिरदौसी। अगला क्वेश्चन नाइनटीन में दिया गया है कि पहलवी शब्द संबंधित है, यानी पहलवी शब्द किससे संबंधित है? तो पहलवी शब्द भाषा से संबंधित है, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स कि पैगंबर मोहम्मद की माता का नाम क्या था? दोस्तों पैगंबर मोहम्मद की माता के नाम की बात की जाए तो पैगंबर मोहम्मद की माता का नाम यमीना था और दोस्तों इनकी मृत्यु पाँच सौ छिहत्तर ईस्वी में हो गया था। और यदि पत्नी के नाम की बात की जाए तो पत्नी का नाम खदीजा था। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कि ईसाई धर्म का प्रथम पोप किसे माना जाता है? तो दोस्तों ईसाई धर्म का प्रथम पोप ग्रिगोरी को माना जाता है। दोस्तों ग्रिगोरी को प्रथम पोप ईसाई धर्म का माना जाता है। दोस्तों पोप पोप ईसाई धर्म का सबसे ऊंचा पद होता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कि बड़े सामंत के घर को क्या कहा जाता था? दोस्तों बड़े सामंत के घर को फाइव कहा जाता था, यानी ऑप्शन ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री में दिया गया है कि पैगंबर मोहम्मद साहब की शादी खदीजा से किस वर्ष हुई थी? दोस्तों पैगंबर मोहम्मद की शादी खदीजा से पाँच सौ पंचानवे ईस्वी में हुई थी, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जिस वर्ष पैगंबर मोहम्मद की शादी हो रही थी उस समय पैगंबर मोहम्मद की आयु बीस वर्ष थी तथा उनकी जो पत्नी थी उनकी आयु चालीस वर्ष थी। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि सबसे प्राचीन संपूर्ण कुरान कौन सी शताब्दी का है? तो दोस्तों सबसे प्राचीन संपूर्ण कुरान नौवीं शताब्दी का है, यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फिफ्टीन ट्वेंटी फाइव में दिया गया है कि मक्का कहाँ है? तो दोस्तों अभी मक्का वर्तमान समय में अरब प्रायद्वीप में स्थित है, यानी ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स में दिया गया है कि इस्लाम के उदय के बाद ईरानी मुसलमानों को क्या कहकर संबोधित किया जाता था? यानी इस्लाम का जब उदय हुआ तो उसके बाद मुसलमानों को क्या कहकर संबोधित किया जाता था? तो मवाली कहकर संबोधित किया जाता था, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि फाइव क्या है? तो दोस्तों फाइव एक जागीर था, यानी ऑप्शन सी सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जागीर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि सर्फ किसे कहा जाता था? तो दोस्तों सर्फ दुर्ग को कहा जाता था, यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दुर्ग। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि पैगंबर का प्रतिनिधि क्या कहलाता था? दोस्तों पैगंबर का प्रतिनिधि खलीफा कहलाता था। दोस्तों खलीफा मुसलमान का सबसे उच्च धार्मिक स्थान होता है खलीफा।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया फ्रेंड्स कि अब्बासी खिलाफत की राजधानी कहाँ थी? दोस्तों अब्बासी खिलाफत की राजधानी बगदाद थी, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बगदाद। अगला क्वेश्चन थर्टी वन में दिया गया है कि जजिया किससे लिया जाता था? दोस्तों वहाँ पे बहुत सारा कर लिया जाता था, जिसमें से एक जजिया कर हुआ करता था जो कि गैर मुसलमानों से लिया जाता था, यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी टू में दिया गया है कि चौथा खलीफा कौन था जिसकी हत्या कूफा के मस्जिद में हुई थी? दोस्तों चौथा खलीफा अली थे जिनका हत्या कूफा के मस्जिद में हुआ था, यानी ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, जो कि सादगीपूर्वक जीवन के लिए काफी प्रसिद्ध थे अली। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स दिया गया है कि अब्बासी क्रांति कब हुई थी? दोस्तों अब्बासी क्रांति सात सौ बारह ईस्वी में हुई थी, यानी ऑप्शन ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर में दिया गया है कि मुस्लिम उच्च शिक्षा का सबसे बड़ा नगर कौन सा था? दोस्तों मुस्लिम उच्च शिक्षा का सबसे बड़ा नगर बगदाद था, यानी ऑप्शन ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बगदाद। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निम्न में से किसे फौजी शहर कहा गया है? तो फौजी शहर कहा गया था दोस्तों वो था कूफा, बी है बसरा, सी है फुस्तात या डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों फौजी शहर इनमें से सभी को कहा गया था, यानी ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन थर्टी सिक्स में दिया गया फ्रेंड्स कि उमैया वंश की स्थापना किसने और कब की थी? दोस्तों उमैया वंश की स्थापना हजरत मुआविया ने छह सौ इकसठ ईस्वी में की थी, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हजरत मुआविया। अगला क्वेश्चन थर्टी सेवन दिया गया है कि पैगंबर मोहम्मद साहब को सत्य के दिव्य दर्शन किस आयु में हुए? तो दोस्तों पैगंबर मोहम्मद को सत्य का दिव्य दर्शन चालीस वर्ष की आयु में हुई थी, यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
दोस्तों इसी तरह और भी सभी चैप्टर का एमसीक्यू क्वेश्चन यदि जानना चाहते हैं तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के वीडियो देख सकते हैं। और वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप सुंदर से हाथों से कमेंट करके जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले।